जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं Equity Shares के विषय में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ये Equity Shares kya hote Hain, Equity Shares की क्या विशेषताएं होती हैं और इक्विटी शेयर्स जो लोग खरीदते हैं उनको क्या-क्या बेनिफिट्स यहाँ पर मिलते हैं। ये सभी जानकारियां आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों जब भी आप किसी कंपनी के शेयर खरीदते हैं तो इसका मतलब है आपने उस कंपनी की हिस्सेदारी खरीदी। आप ये डिपेंड करता है कि कितनी हिस्सेदारी आप खरीद रहे हैं, यानी कितने शेयर्स आप खरीद रहे हैं, ये इस बात पर निर्भर करता है। जैसे मान के चलिए किसी कंपनी के पास कुल 100 शेयर्स हैं और आपने उस कंपनी के 20 शेयर्स को खरीद लिया, तो इसका मतलब है कि आपने उस कंपनी की 20% हिस्सेदारी को यहाँ पर खरीद लिया है। अब आगे कंपनी को जितना भी फायदा या नुकसान होगा उसमें आप भी इन्वॉल्व होंगे, यानी कि आपने जो हिस्सेदारी खरीदी है उसमें भी फायदा नुकसान आपको देखने को मिलेगा। और जितनी आप हिस्सेदारी खरीदते हैं वही तय करता है कि उस कंपनी में आपकी पोजीशन क्या होगी, क्या आपको वहां पर अधिकार मिलेंगे। जब भी कोई कंपनी अपने शेयर्स को इशू करती है शेयर मार्केट के अंदर, तो वो दो तरह के शेयर्स होते हैं। पहला होता है Equity Shares और दूसरे होते हैं प्रेफरेंस शेयर्स। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ये Equity Shares kya hote Hain। Equity Shares बेसिकली दोस्तों ऑर्डिनरी शेयर्स होते हैं, बहुत ही साधारण शेयर्स होते हैं जो कोई भी व्यक्ति आज ऑनलाइन खरीद सकता है किसी भी कंपनी के शेयर्स को। दोस्तों ये जो Equity Shares होते हैं इनको अगर आपने खरीदा तो आप ये समझ लीजिए कि आपकी हिस्सेदारी उस कंपनी में निश्चित हो गई, यानी कि आपने उस कंपनी की कुछ हिस्सेदारी खरीद ली। दोस्तों बात करते हैं कि अगर हम Equity Shares को खरीदते हैं तो क्या फायदे हमको यहाँ पर मिलते हैं। सबसे पहला फायदा होता है वोटिंग राइट्स का। अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर हैं तो आपको उस कंपनी के अंदर वोटिंग राइट मिल जाते हैं, यानी कि कंपनी के अंदर जब भी कोई चुनाव होगा, फिर चाहे वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को चुनना हो या किसी यूनियन को चुनना हो, तो वहां पर आप वोट कर पाएंगे। दूसरा, कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसके अंदर जो डिसीजंस लिए जाएंगे, जो भी कंट्रोल उसके अंदर होगा, उसमें भी आप सीधी तरह से वहां पर हिस्सा ले पाएंगे। अब बात आती है डिविडेंड की। जब भी कोई शेयर्स खरीदता है तो उसके मन में सबसे पहला सवाल ये रहता है कि इस शेयर को अगर मैं खरीदता हूं तो मुझको इस पर डिविडेंड कितना मिलेगा। डिविडेंड यानी कि कंपनी जो मुनाफा कमाती है उसकी एक हिस्सेदारी। तो यहाँ पर Equity Shares के लिए ये कुछ डेफिनेट नहीं होता, कुछ पहले से प्री डिसाइड नहीं होता। ये इस बात पर निर्भर करता है कि कंपनी ने मुनाफा कितना कमाया है। कंपनी जब Equity Shares को मुनाफा देती है तो इसका मतलब ये है कि पहले वो अपने जितने भी एक्सपेंसेस हैं, लाइबिलिटीज हैं, उनको पूरा कर चुकी है और प्रेफरेंस शेयर्स को उनका मुनाफा दे चुकी है, तभी कंपनी Equity Shares को मुनाफा देती है, यानी कि डिविडेंड देती है। कि ये जो Equity Shares होते हैं इनको कई बार बोनस शेयर्स भी दे दिए जाते हैं, क्योंकि Equity Shares को डिविडेंड काफी कम समय मिलता है, यानी कि कम मौकों पर उनको डिविडेंड दिया जाता है। तो ऐसे में कंपनी क्या करती है, क्योंकि ये जो Equity Shares हैं ये पहले से ही कंपनी के शेयर होल्डर्स होते हैं, तो उनको मुनाफे के तौर पर कुछ एक्स्ट्रा बोनस शेयर्स कंपनी दे देती है।
तो ये भी एक बड़ा फायदा यहाँ पर होता है। दूसरा, यहाँ पर अगर आप इक्विटी शेयर्स को खरीदना चाहते हैं तो इनको सिर्फ आप शेयर मार्केट से खरीद सकते हैं। अगर आपके पास डीमेट अकाउंट है, आपके पास ट्रेडिंग अकाउंट है, तो आप आज ऑनलाइन किसी भी कंपनी के इक्विटी शेयर्स को आसानी से यहाँ पर खरीद सकते हैं। और बेचने की बात आती है तो आप किसी भी समय अपने इक्विटी शेयर्स को किसी भी शेयर होल्डर को, दूसरे शेयर होल्डर को बेच सकते हैं। और कई बार कंपनी अपने शेयर्स को खुद ही खरीद लेती है, जिसको हम बाय बैक के नाम से जानते हैं, यानी कि कंपनी जब अपने शेयर्स को वापस लेती है शेयर होल्डर से तो उसको बाय बैक कहा जाता है। तो ये है कॉन्सेप्ट इस इक्विटी शेयर का। मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब।